हेलो एवरीवन, आज है तेईस अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Alok Industries के बारे में। लंबी तेज़ी देखने को मिली थी पिछले कुछ दिनों में, काफ़ी अच्छी रफ्तार थी। दो दिनों में इसने भैया आंधी की तरह तेज़ी दिखाई थी, पच्चीस से तीस रुपए पर चला गया था ये, और आज जाकर यहाँ पर एक करेक्शन देखने को मिल रहा है, तीन परसेंट की गिरावट है। बात करेंगे वीडियो में इसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आलोक का जो प्राइस है वो अभी अट्ठाईस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, तीन परसेंट की यहाँ पर हम गिरावट देख रहे हैं। और देखो ये एक हेल्दी करेक्शन है, क्योंकि देखा जाए तो ये बहुत बड़ी तेज़ी दो दिनों में दिखा चुका था, शानदार रफ्तार पकड़ी थी इसने, शानदार तेज़ी यहाँ पर आई थी और आज यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। और देखिए तेज़ी की कोई वजह नहीं है, अगेन मैं कह दूँ, यहाँ पर एक वजह थी कि एक सैमको सिक्योरिटीज़ थी जिसने तकरीबन बाई कॉल दिया था और पैंतीस रुपये का टारगेट दे दिया था, उसी के चलते यहाँ पर तेज़ी देखने को मिली थी। क्योंकि भाई साहब Alok Industries में किसी बड़े ब्रोकरेज का भैया यहाँ पर बाई कॉल देना ये बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है, ठीक है। और बाई कॉल अगर दे देता है कोई तो जाहिर सी बात एकदम से मोमेंटम चेंज होता है। लेकिन जाहिर सी बात है आज हमें करेक्शन देखने को मिला, आज एक प्रॉफिट टेकिंग भी देखने को मिली। और देखो ऐसी तेज़ी हम पहले भी देख चुके हैं। यहाँ पर अगर आप ग्राफ इसका ऑब्जर्व करोगे तो हालांकि एक बहुत बड़ी तेज़ी हमने यहाँ पर देखी थी, इक्कीस रुपये से तकरीबन चालीस पे जाने वाला था ये। और ये तब हुआ था जब रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने यहाँ पर पैसा इन्फ्यूज़ करा था, तकरीबन तीन हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए इन्होंने इन्फ्यूज़ करे थे और बाकी के तीन हज़ार सात सौ करोड़ रुपए जो है वो बैंक से लोन लिए जाने वाले थे। और मतलब लो इंटरेस्ट पे लोन लेने का प्लान था उनका, जो कि काफ़ी अच्छा प्लान है, क्योंकि इसके ज़रिए कंपनी जो है वो अपने हाई इंटरेस्ट लोन को चुकाने वाली थी। उसके अलावा जो एक्सपांशन प्लान है वहाँ पर कंपनी फोकस करने वाली थी। लेकिन उसके बाद हमें गिरावट देखने को मिली, क्योंकि देखो यार जो खबर के चलते जब तेज़ी आती है ना तो उसके बाद आपको गिरावट के लिए भी तैयार रहना पड़ता है, स्पेसिफिकली उन कंपनियों में जहां पर फंडामेंटली वीकनेस देखने को मिलती है, और यहां पर वो, वो वीकनेस है। लगातार गिरा था ये शेयर और चौबीस रुपये पर जाने के बाद एक अच्छी तेज़ी पकड़ी थी, तीस रुपये पर गया था ये, लेकिन फिर से गिरावट आ गई यहाँ पर। और इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ, पच्चीस पे जाने के बाद वापस से तेज़ी पकड़ी, तीस पे ये आज यहाँ पर गिरावट आई है। देखते हैं कि गिरावट एक दिन की है या फिर शायद दो तीन दिन और यहाँ पर देखने को मिलेगी। लेकिन अगेन मैं कहूँगा कि मुकेश अंबानी की कंपनी है ये, ठीक है, और ये वो कंपनी है जो दिवालिया हो चुकी थी और इसको मुकेश अंबानी ने ख़रीदा था। और चालीस परसेंट का स्टेक यहाँ पर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के पास है, पैंतीस परसेंट जे एम फाइनेंशियल के पास है, वो भी आप, आप रिलायंस का ही मान के चलो। तो कंट्रोलिंग स्टेक जो है वो भैया रिलायंस के पास है और, और रिलायंस पैसा इन्फ्यूज़ भी कर रहा है यहाँ पर, और रिलायंस आगे और भी इन्फ्यूज़ करेगा। और देखो जिस तरीके से टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ जा रही है, गवर्नमेंट भी हेल्प तो कर रही है इस इंडस्ट्रीज़ को, जो कि अच्छी बात है, करना भी चाहिए।
एक साल में अगर आप देखो तो तेज़ी एक झटके में आती है, बाद में गिरावट आती है। और अभी भी जो एक रेजिस्टेंस लेवल है तीस रुपये का, डेफिनेटली उसने इस बार फिर से इसको परेशान करा और वहीं से आज यहाँ पर गिरावट देखने को मिली। और अभी जब हम बात कर रहे हैं गिरावट गहरा रही है यहाँ पर। और कंपनी का वॉल्यूम्स देखो तो देखो बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग हो रही है। दो दिनों में जो बड़े हाइज लगाए थे उसके चलते बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग शुरू हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आठ करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर ऑलरेडी यहाँ पर ट्रेड हो चुके हैं। और जब हम बात करें गिरावट तीन परसेंट से भी ज़्यादा की यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। और जहाँ तक इसका मार्केट कैप देखें तो चौदह हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। कंपनी को लेकर अगर बात करी जाए तो according to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदारी करो, बेचने की बात कोई नहीं कर रहा है। मेरा रवैया यहाँ पर अभी ये है कि ऑलरेडी जब इसने तेज़ी दिखाई दी थी मतलब पंद्रह परसेंट की, तो तीन परसेंट की गिरावट आई या शायद चार पाँच परसेंट और भी ये गिरेगा। उसके बाद कहीं ना कहीं एक स्टेबल लेवल जो है वो वो मुझे यहाँ पर चौबीस पच्चीस रुपये के आसपास लगता है। और जहाँ तक बात करी जाए इनसाइडर ट्रांजेक्शन्स की, तो वो 2023 में आखिरी बार हुए थे जहाँ पर बिकवाली हुई थी, लेकिन अगेन जिस प्राइस से बेचे गए थे आज उससे ऊपर ही ट्रेड कर रहा है ये। डिविडेंड तो देखो भूल जाओ कि आपको ये पे करेगा, क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल नहीं है। कंपनी जब खुद ही नहीं कमा रही है तो आपको कहाँ से कमा कर देगी। तो डिविडेंड तो भूल जाओ कि यहाँ पर आपको मिलने वाला है। और रिजल्ट्स इनके जो आए थे उसके बारे में भी बात करेंगे। हालांकि हमने ऑलरेडी बात कर दी थी जब रिजल्ट्स आए थे, ठीक ठाक रिजल्ट्स थे, एवरेज इनके रिजल्ट्स आए थे, हालांकि उतने भी अच्छे नहीं थे, काफ़ी कम थे यहाँ पर रेवेन्यू वाइज अगर आप देखोगे तो। और जहाँ तक इनके रेवेन्यू अगर आप एनुअल बेसिस पर भी देखो तो लगातार डिक्लाइन वाला फेज़ है। 2022 में काफ़ी अच्छा रेवेन्यू आया था इनका। रीज़न ये था कि भैया तब कोविड वाला माहौल था, चाइना लॉकडाउन में था, तो कहीं ना कहीं जो डिमांड थी वो भारत की तरफ लौटती हुई नज़र आई थी। और अभी जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में बांग्लादेश में जो चीज़ें चाहिए, देखो टेक्सटाइल इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो भाई साहब बांग्लादेश काफ़ी आगे है वहाँ पर, ठीक है। लेकिन जिस तरीके के हालात अभी बांग्लादेश में बने हुए हैं उसको अगर ध्यान में रखें हम तो कहीं ना कहीं इंडिया की तरफ डिमांड लौट सकती है अगर इंडियन टेक्सटाइल इंडस्ट्री उसका अच्छे से इस्तेमाल करना शुरू करे तो। जहाँ तक इनके प्रॉफिट्स की बात करें तो वो है ही नहीं, ठीक है, कंपनी प्रॉफिटेबल ही नहीं है, नुकसान है भारी भरकम एनुअल बेसिस पर भी। और जहाँ तक बात करें वैल्यूएशन की तो जाहिर सी बात है कंपनी जब लॉस मेकिंग है तो पी रेशियो आपको नेगेटिव में ही देखने को मिलेगा। कोई भी एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी की बात नहीं कर रहा है। एक ब्रोकरेज हाउस ने जब बाय कॉल दिया था तकरीबन पैंतीस का टारगेट दिया, उसके उसके चलते हमने दो दिन तेज़ी देखी, आज वापस हम गिरावट भी वहाँ पर देख रहे हैं। फिनेंशियल्स अगर देखोगे इस कंपनी के तो, तो जैसे कि मैंने कहा कि रेवेन्यू वाइज बहुत ख़राब थे, इतने ख़राब रेवेन्यू इसके बड़े लंबे अरसे बाद आए हैं, हज़ार करोड़ का रेवेन्यू बड़े लंबे अरसे बाद आया है इनका, वरना इससे पहले के क्वार्टर में एक हज़ार चार सौ पचहत्तर करोड़, एक हज़ार दो सौ पचास करोड़, एक हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़, एक हज़ार चार सौ बीस करोड़, तो अच्छे अच्छे रेवेन्यू थे। इवन कोविड के टाइम पर तो दो दो हज़ार करोड़ तक के भी इनके रेवेन्यू हमें देखने को मिल गए थे, ठीक है, मार्च दो हज़ार बाईस वाले टाइम पर दो दो हज़ार करोड़ तक के भी रेवेन्यू थे। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हो रेवेन्यू तो भैया दो साल बाद अगर आप देख रहे हो तो भैया आधा हो गया इनका रेवेन्यू।
और ये अच्छा साइन नहीं है, बिल्कुल भी अच्छा साइन नहीं है ये। और यहाँ पे इनके रेवेन्यू एटलीस्ट बढ़ने चाहिए, क्योंकि जो पैसा इन्फ्यूज़ हुआ है, ठीक है, उसका कहीं ना कहीं इस्तेमाल तो हो, कहीं ना कहीं उस पैसों का इस्तेमाल तो हो। लेकिन अच्छी बात यह है कि रेवेन्यू भले ही कम कमाया, लेकिन खर्चे यहाँ पर अगर आप देखोगे, सॉरी लॉस अगर आप देख रहे हो तो 207 करोड़ का है, जो कि कम है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले क्वार्टरों में जब इनके रेवेन्यू बढ़ेंगे तो लॉस और ज़्यादा कम होने चाहिए और शायद कुछ सालों बाद हमें यहाँ पर प्रॉफिट भी देखने को मिले, अगर अगर चीज़ें बेहतर रही तो, अगर चीज़ें बेहतर रही तो, ये बात है यहाँ पर। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो वो पचहत्तर परसेंट की है, लेकिन जैसे कि प्रमोटर हम सब जानते हैं रिलायंस और जेएम फाइनेंशियल से यहाँ पर, और म्यूचुअल फंड 0.06, देखो इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर मिसिंग है, बहुत कम क्वांटिटी में है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन सिर्फ 0.32% पर ही है। एफ आईल्स 2.46% का स्टेक लेकर बैठे हुए हैं। यहाँ पर प्रमोटर के बाद भैया छोटे निवेशक ही आते, 17% की होल्डिंग तो सिर्फ वही लेकर बैठे हुए हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। और अदर पार्टीज़ के पास 5.14% का स्टेक देखने को मिल रहा है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ Alok Industries के बारे में तो जाहिर सी बात है कंपनी जो है वो फंडामेंटल तौर पे अगर आप देखोगे तो काफ़ी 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 वीक है ये। बस एक पॉजिटिव चीज़ है वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज़, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ से जो पैसा आया है इनके पास और जो बैंक से पैसा आने वाला है, होप उसका इस्तेमाल अच्छे से हो, होप इनके कर्जे उसके चलते कम हो सके, होप कंपनी का एक्सपांशन प्लान बेहतर तरीके से देखने को मिले। और ये पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है, कि अगर ऐसा होगा तो ये हो जाएगा। और कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ कि देखो यार कंपनी बर्बाद तो नहीं होगी, चलाएंगे यहाँ पर इसको, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिहाज से मुझे लगता ज़रूर है कि अभी मतलब दो दिन में जब इतनी बड़ी तेज़ी दिखाई है तो वापस जाएगा 25 रुपये पर ये। और कहीं ना कहीं एक इनिशियल सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिल ज़रूर रहा है, लेकिन हाँ ये आपको लंबे समय तक एक रेंज में फंसा के रखेगा, लंबे समय तक एक रेंज में फंसा, मतलब आपको फंसा के रखने वाला है ये। और Alok Industries यहाँ पर खरीदारी के मौके बनेंगे, लेकिन अभी नहीं, ये मेरा मानना है। वेट एंड वॉच, सिंपल सी बात है, जल्दबाजी अभी यहाँ पर मत करना। जिनके पास है वो होल्ड करो, लेकिन जो आपका नज़रिया है वो शॉर्ट टर्म का नहीं लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Alok Industries के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.